नमस्कार दोस्तों आप सभी लोग का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल आर्क एलेक्रोनिक्स में आज हमारे पास जेवाई सुपर कंपनी का तीन टॉर्च है और इन तीनों के बारे में हम आपको कुछ बाते बताएंगे किसमें सबसे अच्छा टार्च कौन है और किस टार्च की बैटरी बैकप कैसी है किसमें कौन सी बैटरी पड़ी हुई है किस टार्च का फोकस लंद कितना है सबसे पहले हम इस टार्च से सुरू करते हैं इस टार्च को खोल के देखते हैं टार्च कैसा दिखता है इसको साइड से खोलने के लिए बनाया गया है यहां से यह ओपन होगा और हम इस टार्च को निकालते हैं तो पीछे साइड में इसका चार्जर रखा हुआ है ये इसका चार्जर है इसमें मोटा वाला कुन लगता है और ये टार्च है जे वाई सुपर कमपनी का माडल नंबर 1703 ये इसका बॉक्स है इसको हम जला के देखते हैं बहुत अच्छी इसकी रोसनियम को मिलती है तीन स्ट है दूसरे स्टेप पर लो है उसके दाफ है इसका पीछे सुच दिया हुआ है इस वल्ब को जलाने के लिए यहां पर सुच दिया हुआ है यह हमारा इमर्जंसी लाइट का काम करता है तो काफी अच्छी रोसनियम को मिल रहे हैं देखने को इसको अभी तीन स्टेप मेंने बनाया हुआ है फस्ट फे लो है सेकेंट फे हाई और थर्ड पर आफ हो जा रहा है कि इसका जो फोकस है लबग 200 मीटर के आसपास है अगर हम इसको जलाते हैं तो इसका जो फोकस है 200 मीटर तक जाता है इसमें जो बैटरी पड़ी हुई है 3.7 बोल्ट की बैटरी पड़ी लगों जितने भी इस टाइप के टार्च होते हैं जेवाई सूपर कंपनी के ज्यादा तर ये 3.7 बोल्ट के टार्च 3.7 बोल्ट के सिल को ही यूज करते हैं तो इसका जो बैटरी बैक अप है अगर आप लगातार सामने वाला जलाते हैं तो आपको चार से पास घंटे तक लगातार मिलेगा अगर आप पीछे वाला जलाते हैं तो 3-4 घंटे आपको इस यूज कर सकते हैं इस चारजर के मादम से 3-4 घंटे पुरा बैटरी फुल चार्ज कर सकते हैं हमारे पास जे वाई सूपर कंपनी का माडल नमबर नमासी नबबे टार्च है इसको भी ओपन करके आपको दिखाते हैं इसमें क्या-क्या चीज़े मिल रही हमको यह टार्च है एकदम सौधी माडल टार्च इन्होंने बनाया हुआ है इस फिर्फ आगे आगे में है इसमें पीछे लाइट नहीं है काफी अच्छा इसको बनाया गया है इसकी जो फोकस है बहुत जादा है लबब 300-400 मीटर के आसपास इसका फोकस लेंथ है और इसके साथ भी आपको चारजर मिलता है यह इसका चारजर है जे वाई सुपर कम्पनी के तार्च का चारजर इसमें मोटा फिन लगता है इस टार्च में भी 3.7 बोल्ट की जो है बैटरी लगी हुई है और इसका भी जो बैटरी बैक अप है अगर आप सामने सामने वाले को जलाएंगे तो लगभग 4 से 5 घंटे तक इसका बैटरी बैक अपको continuous मिलता रहेगा तो इसमें 3.7 बैटरी 3.7 बोल्ट की बैटरी का यूज हुआ है और अगर ये बैटरी खराब होती है तो आप इसको आसानी से बदल सकते हैं यहां से ये टार्च को हम खोल सकते हैं और हां से हम इसको बैटरी को बदल सकते हैं पोटर्टवल बैटरी है इसमें आपको टांका पोरो लगाने ज़रूत नहीं है आप उसी को बहुत आसानी से निकाल कि बदला जा सकता है इसे निकाल इसको बैठी डाल सकता है इस्ते लिए टार्च भवत प्लेट है। पूरा प्लेट अलग से मिल जाता है। दिया हुआ है एक से पीछे पर जल रहा है तो इसमें जो बैटरी पड़ी होई है 3.7 बोल्ट की बैटरी पड़ी होई है इसका भी सेल जो है मासानी से बीना इसको टांकाव का लगा इसके सेल को बजल सकते हैं आप सामने वाला जलाते हैं तो लगबग 4-5 घंटा बैटरी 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 पाप मिलेगा और इसको भी आप जो है 3-4 घंटे में पूरी फुल चार्ज कर सकते हैं इसका फोकस लेंद लगबग आधा किलों मीटर 500 मीटर के आसपास होता है तो यह 3-0 टार्ज चों में 3.7 बैटरी का यूज किया गया है और 3-0 के साथ चार्जर दिया गया है और जो 3-0 टार्ज का कीमत है यह 3-0 टार्ज जो है लगबग 500-300 के बीच में इस तार्ज आपको मिलेंगे इन सब का रेट जो है हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में माडल नेम के साथ लिख देंगे आप वहाँ से इसका रेट देख सकते हैं इस टार्ज की कोई गारेंटी वरेंटी नहीं आती है और काफी मजबूर टार्ज होता है जल्दी यह खराब नहीं होता है और यह जो बना हुआ है से बना हुआ है ऐसा नहीं कि गिर जाए फूट जाए प्लास्टिक बाड़ी नहीं है और आप टिकाव टार्च होता है गर आप टार्च लेना चाहा रहे हैं तो आप जेवाई सुपर कंपनी का टार्च पर्चेश कर सकते हैं जो हमने आपको तीन मॉडल दिखाया हुआ इसी म रिपेर करना बहुत आसान होता है जब भी कोई कमी आती है तो हम खुद सॉल्व कर सकते हैं इसका हर एक पूर्जा होता अलग अलग पार्ट होता सब अलग अलग हमको मिल जाता है इसको ठीक करने के लिए तो हमारे पास तीन तरह का टार्च है तीनों एक से बढ़के एक ट पानी से मिल जाता है ठीक है दोस्तों धन्यवाद